नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आज की जो वीडियो है एक जर्नल इंफॉर्मेटिव वीडियो है। इसके अंदर मैं आप लोग को बताने वाला हूँ कि शेनगन जोन के अंदर आप लोग TOURIST VISA किस तरह से अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहले तो बात कर लेते हैं requirements की। Requirements की अगर बात करें, बहुत एक लिस्ट है, ये डॉक्यूमेंट्स आप देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर। पासपोर्ट चाहिए इसके लिए, ठीक है जी। आपको जो है मेडिकल इंश्योरेंस चाहिए, ट्रैवल इंश्योरेंस चाहिए, इसके अलावा बैंक स्टेटमेंट जो है वो आपको मेंटेन करनी पड़ेगी, आइटिनरी चाहिए, आपकी ट्रैवल हिस्ट्री होनी चाहिए, ठीक है जी, होटल बुकिंग होनी चाहिए, उसके बाद आपकी जो है रिटर्न टिकट भी होनी चाहिए। तो दोस्तों ये सारे के सारे जो डॉक्यूमेंट्स हैं इनके बारे में आज हम बात करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो बात कर रहे हैं आज TOURIST VISA के बारे में। TOURIST VISA दोस्तों अगर लेने के लिए अगर देखा जाए तो work permit गेट करना या फिर स्टडी परमिट पर जाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। वहीं लोग ये सोचते हैं कि हम TOURIST VISA पर जाएंगे, वहाँ पर जाके कन्वर्जन करवा लेंगे, और एक्चुअली में ऐसा होता भी है, ठीक है जी। तो ये जो प्रोसेस है थोड़ा सा आसान होता है, बट इसके अंदर डॉक्यूमेंटेशन काफ़ी ज़्यादा लग जाती है। कहने का मतलब पहले नंबर पर आपके पास जो है पासपोर्ट होना चाहिए, सिक्स मंथ से ज़्यादा वैलिड होना चाहिए, ठीक है जी। मतलब आपका पासपोर्ट छः महीने से ज़्यादा वैलिड होना चाहिए। आपके पासपोर्ट के ऊपर किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। कहने का मतलब आपके पास कुछ भी रिफ्यूज़ल ना हो पहले किसी कंट्री से। आपको जो है इसके लिए मेडिकल इंश्योरेंस चाहिए तकरीबन तीस हज़ार यूरो तक, ठीक है जी। ट्रैवल इंश्योरेंस आपके पास होनी चाहिए। अब आगे बात करते हैं जो बैंक स्टेटमेंट है। बैंक स्टेटमेंट की अगर बात करें दोस्तों, आपके पास बैंक बैलेंस है आपका तकरीबन छः से सात लाख रुपए होना चाहिए। उसके अंदर आप जो है अपने अगर रेंटल प्रॉपर्टी है, ठीक है जी, कहीं से आपको रेंट आ रहा है, उसके लिए भी आप जो है कवर लेटर रेडी करके उसके अंदर मेंशन कर सकते हैं। या फिर आपका कोई फैमिली बिजनेस है उसके रिलेटेड आप जो है उसके डॉक्यूमेंट्स ज़रूर सबमिट करवाएं साथ में। आप जहां पर काम कर रहे हैं वहां से सैलरी स्लिप्स ले लें, ठीक है जी, या फिर कंपनी का लेटर हेड लें। तो ये चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये मायने रखती हैं अगर आप जो है TOURIST VISA अप्लाई करना चाहते हैं। आई टी आर चाहिए आपको, इनकम टैक्स रिटर्न्स जो है मैक्सिमम आपको कम से कम दो सालों की इनकम टैक्स रिटर्न्स जो है वहाँ पर सबमिट करनी पड़ेंगी अगर आप जो है TOURIST VISA के लिए शेंगन में अप्लाई कर रहे हैं। इसके आगे बात कर लेते हैं आइटिनरी। अब आइटिनरी जो होता है ये एक बेसिकली एक प्लान होता है आपका, ठीक है जी। इसके अंदर डे वन से लेकर डे टेन तक हर एक चीज़ मेंशन की होती है कि पहले दिन में आप जो है जहाँ घूमने जा रहे हैं वहाँ पर जाकर आप क्या करेंगे, दूसरे दिन में क्या करेंगे, तीसरे दिन में क्या करेंगे। ये सारा एक प्लान होता है, पेपर के ऊपर लिखा हुआ होता है और ये पेपर जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। आइटनरी देनी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अगर आप TOURIST VISA अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है जी। अब बात कर ले और दूसरी चीज़ दोस्तों, जो आइटनरी आप प्रेजेंट कर रहे हैं वहाँ पर वो आपके बैंक स्टेटमेंट के साथ मैच होनी चाहिए। मतलब ये ना हो कि आइटनरी जो आप दे रहे हैं को एनालाइज करने के बाद वीज़ा ऑफिसर को ये लगे कि यहाँ पर तो इनका जो खर्चा है आठ लाख आ रहा है, दस लाख आ रहा है और इनके जो बैंक के अंदर जो बैलेंस है वो है चार लाख पाँच लाख, ठीक है जी। तो इस तरह से नहीं होना चाहिए, जितना आपका बैलेंस है उसी के हिसाब से आपकी जो है आइटनरी आपको प्रेजेंट करनी है वहाँ पे। Most of the European countries जो है पंद्रह से बीस दिन के अंदर रिजल्ट दे देती हैं, ठीक है जी। और जो कॉस्ट होती है schengen visa की वो एटी यूरोज़ होती है, अस्सी यूरो जो है फीस होती है schengen visa अगर आप tourist अप्लाई करना चाहते हैं। तो दोस्तों आप आज ही अपने जो है इन डॉक्यूमेंट्स को रेडी कीजिए और TOURIST VISA अप्लाई कर दीजिए। और आपकी ट्रैवल हिस्ट्री बहुत ज़्यादा मायने रखती है इस चीज़ के अंदर। आपके पास ज़्यादा नहीं तो, तो मिनिमम दो कंट्रीज़ की आपके पास जो है ट्रैवल हिस्ट्री होनी चाहिए अगर आप schengen visa जो है अप्लाई करना चाहते हैं। ठीक है जी। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। आई होप कि आपको आज की यह वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you so much.